ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम, सबका स्वागत है दोस्तों। कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में the diary of West Bengal के Review में आप सब मित्रों को बताया था कि कल 30 अगस्त शुक्रवार को छः सात छोटी छोटी फिल्में थिएटर में रिलीज हुई है। उनमें से the diary of West Bengal का Review तो थोड़ी देर पहले मैंने अपलोड किया और अभी हम The Crow के बारे में बात करने वाले हैं। Hollywood की एक फैंटेसी Horror फिल्म हम इसको कह सकते हैं। एक और Hollywood की Horror फिल्म कल रिलीज़ हुई है, अफ्रेड। उसे अभी मैं थोड़ी देर बाद देखने के लिए जाने वाला हूँ। उसका भी Review हो सके तो मैं आज ही अपलोड करने का प्रयास करूंगा। और भी <laughs> तीन चार फिल्मों के Review करना बाकी है जिन्हें मैंने कल देखा था। तो The Crow, मुझे पर्सनली इस फिल्म के बारे में कुछ भी नहीं पता था। पहली बार मैंने इस फिल्म के बारे में पिछले सप्ताह ही सुना, आ, वो भी आप में से ही कुछ मित्रों ने कमेंट्स किए थे, उसके बाद ही मुझे इसके बारे में पता चला। आ, बहुत सारे कमेंट्स आए थे पिछले सप्ताह कि मैं इस फिल्म का Review करूँ, क्योंकि अमेरिका में ये फिल्म पिछले सप्ताह यानी 23 अगस्त को ही रिलीज़ हो गई थी। तो शायद अमेरिकन यूट्यूबर्स के रिव्यूज़ वगैरह देखने के बाद में कुछ मित्रों ने हमारे चैनल पर कमेंट्स किए होंगे। अब फिल्म, मैंने तो पर्सनली फिल्म देखने से पहले इसका ट्रेलर तक नहीं देखा था, अभी भी नहीं देखा है। <laughs> अभी थिएटर से आने के बाद में थोड़ा सा मैंने गूगल पर फिल्म के बारे में सर्च किया तो पता चला कि ये एक ब्रांड कह सकते हैं या पूरी एक मीडिया फ्रेंचाइजी है जिसमें The Crow नाम से ही एक पूरी नॉवेल की सीरीज़ है, कॉमिक सीरीज़ है, फिल्म सीरीज़ भी इस पर ऑलरेडी Hollywood में बन चुकी है। नाइन्टीज़ में, 1994 में The Crow का पहला पार्ट आया था और उसके बाद तीन चार पार्ट इस सीरीज़ के आ चुके हैं और मैंने उनमें से एक भी फिल्म नहीं देखी है और ना ही कॉमिक सीरीज़ के बारे में ना ही बुक्स के बारे में मुझे कुछ भी पता है। अब फिल्म कैसी उससे पहले थोड़ा सा कहानी के बारे में आपको आइडिया दे देता हूँ। बेसिक थीम तो वही है, रिवेंज ड्रामा हम कह सकते हैं, उसके साथ थोड़ा सा फैंटेसी टच उन्होंने दिया हुआ है। एक कपल है, दोनों आपस में एक दूसरे से बहुत प्रेम करते थे, लड़का लड़की, लड़की की विलन हत्या कर देता है, उसके बाद में लड़का रिवेंज ले रहा है। <laughs> जिसने वो जिससे प्रेम करता था उसकी हत्या की है, उन सबको वो मार देना चाहता है। ये बेसिक थीम है और उसके साथ में वो फैंटेसी टच उन्होंने दिया हुआ है, जो इससे पहले पचासों Hollywood की फिल्मों में वो बात हम देख चुके हैं। कौन सी बात? वही डेविल के साथ में आत्मा का सौदा करना, शैतान के साथ में आत्मा का सौदा करना। मैंने पहली बार इस थीम के बारे में घोस्ट राइडर में आ, सुना था। मतलब उससे पहले तो मैंने शैतान के साथ में आत्मा का सौदा करना <laughs> ये क्या चीज़ होती है पता ही नहीं था। घोस्ट राइडर मैंने जब पहली बार देखी थी ना, तब मैंने पहली बार इस कंसेप्ट के बारे में जो Hollywood की पचासों फिल्मों में यूज़ किया गया है तब मैंने सुना था। उसके बाद तो काफ़ी सारी फिल्मों में, वेब सीरीज़ में बार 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 Hollywood वाले ये यूज़ करते ही रहते हैं। तो The Crow में भी ये जो रिवेंज ड्रामा है उसके साथ में जो फैंटेसी टच उन्होंने दिया है उसमें यही कंसेप्ट यूज़ किया है। जो मेन विलन है यहाँ पर The Crow में, उसने शैतान के साथ में अपनी आत्मा का सौदा किया हुआ है और उसको कुछ स्पेशल पावर्स वगैरह मिली हुई है। वो किसी के भी कान में जाकर के कुछ फुसफुसाता है तो उसके बाद में वो व्यक्ति वो जैसा चाहता है वैसे ही काम करता है, या तो वो खुद को मार लेता है या किसी और को वो मारता है।
अब ये जो विलन है जिसने अपनी आत्मा का शैतान के साथ में सौदा किया हुआ है, उसका एक वीडियो बाहर आता है जिसमें वो एक्सपोज हो जाता है। वो फिर उस वीडियो में जितने भी लोग दिख रहे हैं उन सबको वो मार देना चाहता है। तो उसमें एक लड़की है जो उसी अमीर आदमी के साथ में उस रात को थी, तो वही लड़की बाद में एक लड़के से मिलती है। वो अपनी जान बचाकर भाग रही होती है वीडियो लीक होने के बाद में, तो एक लड़के से वो मिलती है। वो लड़का भी बड़ा ही विचित्र सा <laughs> उन्होंने दिखाया है, जिसने अपने पूरे शरीर पर टैटू वगैरह करके रखे हैं और बचपन से ही एक मेंटल ट्रॉमा का वो शिकार रहा है लड़का। बचपन में ही उसका सबसे प्रिय जो घोड़ा था उसकी मृत्यु हो गई थी। उस सीन को भी बड़ा ही विचित्र तरीके से उन्होंने दिखाया है। तो कुछ खास वो कैरेक्टर डेवलपमेंट ठीक से उन्होंने किया नहीं है, तो ज़्यादा कुछ उस लड़के के बारे में ना वो बता पाए हैं और, और ना ही शायद वो बताना चाहते थे, पता नहीं। तो ये लड़की उस लड़के से मिलती है, दोनों भागते रहते हैं, दोनों को आपस में एक दूसरे का के प्रति बहुत वो उनका प्रेम या शारीरिक आकर्षण जो भी आप कहिए, दोनों को ज़्यादातर कुछ सेक्स सीन्स वगैरह उन्होंने डाले हुए हैं बीच में। ऑब्वियसली भारत में जो वर्जन रिलीज़ हुआ है वहाँ पर जो भी न्यूडिटी वगैरह है उन सीन्स को कट किया हुआ है या फिर ब्लर किया हुआ है। कल मैंने जो थिएटर में देखा ब्लर किए हुए थे वो सीन्स। तो फिर ऑब्वियसली वो विलन है, वो आकर के इन दोनों को मार देता है। फिर जो लड़का है वो कौवों की दुनिया में दुनिया में पहुंच जाता है। एक अलग दुनिया दिखाई है दूसरी। वहाँ पर एक व्यक्ति है, उसके साथ में ये व्यक्ति, ये जो लड़का है वो भी सौदा कर लेता है। वो व्यक्ति बताता है इस लड़के को कि तुम उस लड़की को वापस ला सकते हो, उससे मिल सकते हो, इसके लिए तुम्हें बस उन सारे विलन्स को मारना होगा। तो ये बेसिक एक रिवेंज ड्रामा कह सकते हैं। अब जो कुछ गूगल पर मैंने ऑडियंस की रिएक्शन वगैरह पढ़े ना, तो लोग लोगों ने यही बातें ज़्यादातर कमेंट्स मेरे पढ़ने में आए कि ओरिजिनल फिल्म को बर्बाद कर दिया है, पूरे कंसेप्ट को उन्होंने ख़राब कर दिया है, ओरिजिनल फिल्म सीरीज़ बहुत बढ़िया थी वगैरह वगैरह, ये बातें पढ़ने में आई। अब ये फिल्म देखने के बाद में पर्सनली मेरे मन में ओरिजिनल फिल्म सीरीज़ देखने की इच्छा बढ़ गई है। <laughs> वो कमेंट्स वगैरह ऑडियंस के पढ़े इस कारण से नहीं, परंतु ये कंसेप्ट मुझे एक फैंटेसी जो बातें उन्होंने डाली हुई है, जो विलन दिखाया है, वो कानों में फुसफुसा रहा है, तो इन बातों को ओरिजिनल फिल्म में उन्होंने कैसे दिखाया हुआ है ना, ये जस्ट मैं देखना चाहता हूँ। बाकी इस फिल्म की बात करें जो कल रिलीज़ हुई है, घटिया, मतलब आपका इंटरेस्ट कहानी में नहीं बनेगा। हाँ, टेक्निकल एस्पेक्ट्स की बात करें तो फिल्म बहुत ज़्यादा बढ़िया है, एक्सट्रीमली वेल मेड कह सकते हैं हम। सिनेमेटोग्राफी, प्रोडक्शन वैल्यू आप देख लीजिए, बहुत रिच लगती है फिल्म देखने में, कैमरा एंगल्स वगैरह बहुत बढ़िया है, विजुअल इफेक्ट्स का यूज़ बहुत ज़्यादा बढ़िया तरीके से किया हुआ है। ओवरऑल टेक्निकल एस्पेक्ट्स की अगर हम बात करें तो वहाँ पर फिल्म को फुल मार्क्स मिलेंगे, पर स्टोरी, कैरेक्टर डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा ख़राब था। कैरेक्टर्स तो एक्सट्रीमली अनलाइकेबल थे, आप उनको एक सेकंड के लिए भी नहीं देखना चाहेंगे। जिस प्रकार से उनको फिल्म में दिखाया है ना, लिटरली आप इरिटेट होते हैं उन दोनों ही लीड कैरेक्टर्स को देख करके, जो लड़का और लड़की आपस में प्रेम करते हैं ना, आप नहीं देखना चाहेंगे उनको, इतने एक्सट्रीमली अनलाइकेबल कैरेक्टर्स है वो। और बाकी जिस प्रकार से कहानी को उन्होंने प्रेजेंट किया है, डायरेक्शन, प्रेजेंटेशन, वो भी वर्स्ट था। बस टेक्निकली बढ़िया बनी हुई फिल्म है। और आजकल के फिल्म मेकर्स की, चाहे वो Hollywood के हो, बॉलीवुड के हो या दूसरे भी कई सारे फिल्म मेकर्स, उनकी बेसिक प्रॉब्लम यही है कि वो ह्यूमन इमोशंस को ही भूल चुके हैं, ज़मीन से टूट चुके हैं, वो अपनी एक अलग ही दुनिया में जीते हैं। हाँ, टेक्निकल बातें उन्होंने बहुत बढ़िया से उस पर मास्टरी प्राप्त कर ली है। <laughs> मतलब एडिटिंग कैसे करनी है, साउंड डिज़ाइन कैसे होनी चाहिए, कैमरा वर्क कैसा होना चाहिए, वो बातें बहुत बढ़िया से वो दिखा देते हैं। यहाँ पर भी The Crow आपको आ, बिल्कुल किसी आर्ट हाउस फिल्म की तरह दिखाई देगी, बहुत बढ़िया तरीके से बनी हुई फिल्म है, पर इंटरेस्टिंग नहीं बनेगा क्योंकि कहानी में सबसे महत्वपूर्ण तो स्टोरी, जो थीम है फिल्म की, कैरेक्टर डेवलपमेंट, वही बातें मायने रखती है ना। आप उन कैरेक्टर्स के साथ में समय बिताना चाहते हैं या नहीं, और वहाँ पर फिल्म पूरी तरीके से फेल हो जाती है ना। हालांकि ऐसा नहीं कि फिल्म को बिल्कुल ज़ीरो मार्क्स दिए जाए, ऐसा भी नहीं है। अब ठीक है यार, मतलब जिसने ओरिजिनल फिल्म नहीं देखी होगी वो अगर देखेगा तो शुरुआत में जब वो एकदम से वो जो विलन है जिसने अपनी आत्मा का सौदा किया हुआ है, वो अचानक से जिस पहली लड़की को वो मार रहा है उसके कान में जाकर जो वो फुसफुसाता है ना, तो वो बिल्कुल ही शॉक हो जाओगे आप। जब अगर, अगर आपको कुछ भी पता नहीं तो आपको लगेगा यार ये क्या हो गया, अभी तो सिंपल सी कहानी चल रही थी, वीडियो लीक हो गया और वो विलन है वो उसके लो, लोग पकड़ रहे हैं उन सब लड़कों को जो ग्रुप उस वीडियो में दिख रहा है, तो सिंपल सी कहानी चल रही थी और अचानक से ये क्या हो गया जादू, तो वो लगता है कि यार कुछ तो अलग वो दिखाएंगे। तो शुरुआत में थोड़ा सा इंटरेस्ट बनता भी है, पर बाद में वो बहुत घटिया तरीके से उन सब बातों को वो प्रेजेंट कर रहे हैं, कैरेक्टर्स अनलाइकेबल थे, पर फिर भी आप जिसने जिसे कुछ भी पता नहीं है इस फिल्म के बारे में या ओरिजिनल फिल्म सीरीज़ के बारे में, वो देख पाएगा एंडिंग तक, मरे मरे मन से ही देख पाएगा। तो कुल मिलाकर निराश करती है हमें फिल्म। तो मैं The Crow को दूंगा four out of ten stars. Parental guidance की बात करें तो भारत में तो इसे ए सर्टिफिकेट के साथ रिलीज़ किया गया है। हालांकि जितनी भी कुछ न्यूडिटी वगैरह कुछ है उनको ऑलरेडी ब्लर किया हुआ था। बाद में जब कभी ओटीटी पर वगैरह ये फिल्म आएगी तो वहाँ पर शायद ये सीन्स ब्लर नहीं होंगे, तो परिवार के साथ में देखने जैसी तो ये फिल्म नहीं है। और वैसे भी वो सीन्स ब्लर होने के बाद में भी जो कुछ सेक्स सीन्स वगैरह उन्होंने दिखाए हैं वो काफ़ी एरोटिक थे, आ, तो परिवार के साथ में तो देखने जैसी ये फिल्म नहीं है, विशेषतः बच्चों के साथ में। बाकी जिन मित्रों ने इस फिल्म को देखा हुआ है या ओरिजिनल फिल्म सीरीज़ को देखा है तो आपका अनुभव कैसा रहा मुझे अपने नीचे कमेंट में अवश्य बताना। वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।